हमारी टीवी इंडुस्ट्री में आज काफी अभिनेत्रियां टीवी शोज में काम करती नजर आ रही हैं कुछ नहीं हैं तो कुछ बहुत पुरानी एक्रिसिस हैं जो लगातार टीवी शोज कर आज भी टीवी इंडुस्ट्री में बनी हुई हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं वहीं कुछ ऐसी नामी अभिनेत्रियां भी हैं जो कभी टीवी इंडुस्ट्री का चमकता सितारा थी लेकिन आज वो जॉबलेस हैं वो पिछले काफी समय से किसी भी शो में नजर नहीं आई हैं क्योंकि उन्हें काम करने के लिए शोज ही आफर नहीं हो रहे हैं जिसके कारण वो सभी आज जॉबलेस एक्टरस बन गई हैं इसके पीछे का कारण बिग बोस के बाद अली मर्चेंट से इनका डाइवोर्स रहा है जिसके चलते इनकी पॉपलारिटी कम हो गई थी साथ ही नई एक्टरस के आने के बाद इन्हें काम मिलना भी बंद हो गया था टीवी अभिनेत्री श्रद्धानिगम ने अपने करियर की शिरवात में काफी सारे हिट सीरियस दे थे लेकिन जब से इनका तलाग करण सिंग रोवर्ड के साथ हुआ ये तब से ही टीवी पर नजर नहीं आ रही हैं क्योंकि तलाग के बाद इन्होंने टीवी इंडस्ट्री से ब्रेक ले लिया था लेकिन जब ये ब्रेक लेकर वापस लोटी तो इन्हें काम नहीं मिला और तब से लेकर अब तक ये जॉबलेस हैं एक हसीना थी शो में मशूर हुई अभिनेत्री संजीदा शेक आखरी बार साल 2017 में लव काहे इंतजार शो में नजर आई थी इस शो के बाद से ही इन्हें किसी भी शो में काम नहीं मिला जिसके चलते आज ही जॉबलेस हैं कुमकुम सीरियल से फेमस हुई अभिनेत्री जुही परमार पिछले काफी समय से टीवी परदे से दूर हैं आखरी बार इस साल 2016 में कर्म फलदाता शनी में दिखाई दी जिसके बाद ये किसी और शो में नजर नहीं आई है क्योंकि इन्हें कोई शो आफर ही नहीं हो रहा है जिसके पीछे का कारण इनका ओवर्वेट है इनके बढ़ते वजन के चलते इन्हें कोई शो मिल ही नहीं रहा है जिसके चलते आज ये जॉबलेस हैं तीवी के popular actress हैं मोरा सिंग लेकिन आज ये भी jobless हैं ये आखरी बार साल 2016 में कवच सीरियल में नज़र आई थी जिसके बाद इन्होंने कोई टीवी शो नहीं किया है क्योंकि इन्हें काम ही नहीं मिल रहा है जिसके पीछे का कारण इनकी ज्यादा फीज की डिमांड है जिसके चलते इन्हें शो आफर ही नहीं हो रहे हैं नमबर टू प्राची देशाई कसम से शो के बाद प्राची देशाई काफी popular हो गई थी लेकिन ये शो इनका last शो था जिसके बाद इन्होंने कई फिल्में भी की लेकिन आज इनके पास कोई काम नहीं है नमबर वन शिल्पाश अंगूरी भावी के नाम से फेमस हुई अभिनेतरी शिल्पाश शिंदे ने बिग बॉस के बाद टीवी का कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं किया है क्योंकि ये खुद को टीवी से दूर रखना चाहते थी लेकिन आज अपने इसी फैसले के चलते ये जॉबलेस हैं तो द हुलें